नमस्कार सभी उत्राखंडी भाई बेनों को बहुत-बहुत सुबकामना हैं और आज मैं फिर आपके बीच में हूँ मैं आपको आउगत करा दूँ कि ग्रह मंत्राले भारत सरकार ने अंतर राज्जी यव जो लोग कैंपों में रह रहे हैं या अन्य लोग हैं उनको अब प्रवास की छूट दी है और पिछले 24 घंटों में लगभग 85,000 से अधिक लोगों ने रजिस्टेशन किया है अपने गाउं के तरफ लोटने के लिए यह हमारे लिए एक बहुत जिम्मेदारी का काम आज मिल गया है मैं आपको यह भी बताना चाहूंगा और विशिसकर मैं अपने प्रधान गणों से आज अंडोध करूंगा जो सामाजी कारे करता हैं उनसे अंडोध करूंगा तमाम जो NGO हैं जो संस्ताइं इस काम में सयोग कर रही हैं उनसे कहना चाहूंगा कि हमारी जिम्मेदारी कुछ अधिक बढ़ गई है बड़ी संख्या में प्रवासी भाई बहन अपने परिवार के सहित अपने गाओं को लोटेंगे हमको बहुत सतर्कता के साथ अपनत्तो के साथ आत्मेता के साथ उनको अपने गाओं में ठहरने की ब्योस्ता करनी है मैं ये भी बता दूँ कि जो लोग बाहर से आ रहे हैं हम उनको ये न समझें कि वो सक्रमित हैं हो सकता है कि कोई सक्रमित हो सकते हैं लेकिन हम सब के साथ ऐसा न सोचें कोविड-19 यानि कोरोना वाइरस जिससे हम लोग बहुत चिंतित भी हैं आज हमारी सरकार ने तमाम तरह की जो ब्यवस्ताएं चाहिए थी वो ब्यवस्ताएं हमने की हैं हमारे राज्य को ये भी सोभाग्य है हमारे डॉक्टर्स को कि अभी तक सभी जो पेसेंट है वो ठीक होकर अपने घरों के लिए जा रहे हैं कोरोना वाइरस से कोई भी मिर्त्यू आज तक उत्राखंड में नहीं हुई है हमारे डॉक्टर्नों पर हमको विश्वास है वो बहुत कुसलता से काम कर रहे हैं मैं प्रधान गणों से कहना चाहता हूं कि जो लोग अपने घर आ रहे हैं वो उनको होम क्वरिन्टाइन में हमको रखना होगा जो लोग कुतराखंड राज्ये से एक दूसरे जिले में जा रहे हैं जो हमारे क्वरोना मुक्ट जिले हैं उनको कोई क्वरिन्टाइन की जरुवत नहीं है वो सामन्य जैसे हम लोग सभी लोग रहते हैं इसी तरीके से रह सकते हैं अपने खेतों में काम भी कर सकते हैं और और भी जो भी हमारे गाओं में काम है या हम लोग जो भी सामन्य जीवन में जिन चीजों को करते आये हैं वो सामन्य जीवन वो लोग जी सकेंगे हाँ ये मैं जरूर कहना चाहूंगा मैंने कहा कि हमारी जिम्मेदारी बढ़ गई है हमको कोई ऐसा व्यक्ति लगता है कि उसको खासी जुखाम लंबे समय से हो गया है खासी हो रही है बुखार हो रहा है सरी टूट रहा है तो उसकी सूचना हम विभाग को दें जो हमारे control room है, उनको हम उसकी जानकरी दें, जो हमारे आसाएं हैं या जिनको आपके गाउं की जिम्मेदारी है, उनको हम सूचित करें, हर जुखाम, बुखार, ये जरूरी नहीं है कि वो कोरोना वाइरस से सक्रमित हुआ होगा, कोई जरूरी नहीं है, और इसलिए हम उसकी सूचना डॉक्टर्स को दें, जो एहतियाद बरतना चे उस एहतियाद को हम बरतें, ऐसा मेरा आप सब लोगों से विशेष अंडोध है, इस बीच बड़ी संख्या में मैंने जैसे बताया कि लोग बाहर से रेजिटेशन किया है, जो तरह खंड में आना चाहते हैं, उनको ह हम चरनबद तरीके से वापस लाने लाएंगे, क्योंकि अकेले दिल्नी से 26,000 से ज़्यादा लोगों ने अभी तक अपना पंजीकरन कराया है, और आप सब समझ सकते हैं, कि हमको उसके लिए तमाम व्यवस्ताय करनी होंगी, जो भी व्यक्ति बाहर से आएगा, उसका स्क्र रादी, उसका सारा रिकॉर्ड रखा जाएगा, और जो सक्रमित होंगे, उनको हम यहीं हर्द्वार, देहरादून, हल्द्वानी या उदम सिंग नगर में, वहीं रोक लिया जाएगा, जिस पर भी ऐसी सक्रमन की सम्हावना होगी, उसको बिल्कुल भी उसके घर पर नहीं भी भीजा जाएगा, यह मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो लोग आने वाले हैं, उनके लिए हमारे रेल की हम लोग बात कर रहे हैं, क्योंकि बसों से इतने लोगों को लापाना संभाव नहीं है, तो कुछ जगों पर बस भी जाएगी, को कल से ही, सुबह से ही, यह काम प्रारंब हो जाएगा, जो पहाड के लोग पहाड में ही हैं, या एक दूसरे जिले में हैं, उत्राखंड के अंतरगत, उनको भी हमने परमिसन किया है, कि वो अपने गाउं जा सकते हैं, चार तारीक से हमारे हरिद्वार को छोड़ करके, सभी जिले हमारे खुल सकेंगे, जो हमारे स्विमिंग पूल है, ये सब बंद रहेंगे, लेकिन बाकी गत्विधिया संचालित होंगी, जो सरकारी कारले हैं, कहीं पर 33% के साथ खुलेंगे, कहीं पर 50% के साथ खुलेंगे, और जो ग्रीन जोन है, वहाँ पर खुलने की छूट है, लेकिन हम उनको भी अभी पूरी तरह नहीं खुलने वाले हैं, उनको एक सर्टेन परसंटेज में, जो बहुत जरूरी जिन सरकारी कार्मिकों का ओफिस में रहना जरूरी है, फस्ट फेज में मुनको भुलाएंगे, मैं समझता हूं कि आप सब लोग, और मैंने कहा कि मैं विसेश रूप से बात अप अपने गाओं की वर आ रहे हैं, उनको हमने विसेश चिनता भी करनी है, उनको एम नहीं महसुस होना चाहिए कि हम अपने गाओं में आए हैं, अपने घर में आए हैं, वो प्यार, दुलार, वो आत्मेता मुनको मिलनी चाहिए, ऐसी मेरी आप से प्रातना है, जो लोग आने के उस्था राजय सरकार ने बनाई है, हम वहां की सरकार के साथ बातचित करके और आप सब को आपके गंतब्य तक पहुंचाएंगे, आपके घर तक पहुंचाएंगे, आप सुखी रहें, खुस रहें, ऐसी मेरी कामना है, बहुत-बहुत धन्यवाद,